इस ब्रह्मांड में कई ऐसे राज हैं जो सालों बीत जाने के बाद भी उनकी सच्चाई आज भी एक रहस्य ही है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनंत और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का Ankahee Kahani के एक नए वीडियो में। जो कहानी आज मैं आपको सुनाने वाला हूं वो एक ऐसी सच्ची घटना की है जो पिछले 27 सालों से एक रहस्य बनके रह गई है। चाइना के Beijing शहर में घटी एक ऐसी घटना जिसकी वजह से वहां आज भी लोग देर रात बसों में सफर करने से डरते हैं। दो दशक से भी ज्यादा समय से सुनाई जा रही ये रूट नंबर 375 की भूतहा बस की कहानी है और इस कहानी का नाम है the last ride to Fragrant Hill. ये बात देर रात 14 नवंबर उन्नीस की है। Beijing के युआन मिंग हुआन बस टर्मिनल से फ्रेग्रेंट हिल को जाने वाली रूट नंबर 375 की आखिरी बस अपने निर्धारित समय पर निकलती है। उस रात को जाने वाली आखिरी बस होने की वजह से ये बस यात्रियों से भरी हुई थी। हालांकि जैसे जैसे स्टेशन आते जाते यात्री भी धीरे धीरे कर बस से उतर जाते। देखते ही देखते अब बस पूरी तरीके से खाली हो चुकी थी। बस में केवल अब एक ड्राइवर और एक महिला कंडक्टर ही बचे थे। फ्रेग्रेंट हिल का सफर अभी काफी लंबा था क्योंकि अभी भी सात और स्टॉप बचे थे। लगभग आधी रात का समय हो चुका होता है और चारों ओर सन्नाटा फैला रहता है। जिस रास्ते से ये बस जा रही थी वह गांव और घने जंगलों के बीच से होकर गुजरता था। दो स्टेशन गुजर जाते हैं और बस नंबर 375 समर पैलेस नाम की एक टूरिस्ट स्पॉट के बस स्टॉप पर रुकती है। यहां से एक वृद्ध महिला, एक 19 साल का लड़का और एक कपल बस में चढ़ जाते हैं। वो कपल ड्राइवर के पीछे वाली सीट पर तो वो लड़का बस के गेट की साइड वाली सीट पर जाकर बैठ जाता है। वहीं वृद्ध महिला लड़के के ठीक पीछे बैठी होती है। अब बस में कुल छह लोग थे, चार यात्री और दो बस कर्मचारी। बस दोबारा अपनी मंजिल की ओर चल पड़ती है। अंदर का माहौल एकदम शांत। इन छह लोगों के अलावा दूर दूर तक कोई भी इंसान नजर नहीं आ रहा होता। लगभग चार स्टॉप ऐसे ही गुजर जाते हैं और उसके बाद बस के ड्राइवर को दो लोग सड़क किनारे खड़े नजर आते हैं। ये देखकर पहले तो ड्राइवर ने बस को रोकने की नहीं सोची क्योंकि उसको लगा कि जहां वो लोग खड़े हैं वो कोई बस स्टॉप तो नहीं है। हालांकि महिला कंडक्टर के समझाने पर ड्राइवर बस रोक देता है क्योंकि इस रूट की यह आखिरी बस होती है। खैर, बस रुकती है और वो पीछे वाले दरवाजे से अंदर दाखिल हो जाते हैं। तभी एक हैरान कर देने वाली बात होती है कि बस में दो नहीं बल्कि तीन लोग अंदर आए, जबकि बाहर केवल दो ही लोग नजर आते हैं। उनमें से दो व्यक्तियों के चेहरे बिल्कुल सफेद होते हैं, मानो किसी लाश की तरह, और तीसरे व्यक्ति को उन्होंने अपने कंधे के सहारे खड़ा कर रखा होता है। तीसरे व्यक्ति का सर नीचे और उसके बाल बिखरे हुए होते हैं और उसका चेहरा बिल्कुल ढका हुआ होता है। बस में बैठे लोगों की नजर इस बात पे भी जाती है कि उन तीनों लोगों ने चीन की सोलहवीं सदी में जिंग राजवंश के कपड़े पहने हुए होते हैं।
उन तीनों की वजह से बस में बैठे लोगों के मन में घबराहट होने लगती है। बस में अशांति न फैले, इसके लिए महिला कंडक्टर लोगों को समझाती है कि हो सकता है ये लोग किसी नाटक कंपनी में काम करते हों और देर रात होने की वजह से घर जाने की जल्दी में वो अपने कपड़े उतारना भूल गए हों। बस नंबर 375 यहाँ से आगे की ओर बढ़ती है। वृद्ध महिला बार बार पीछे की तरफ़ मुड़ मुड़कर उन लोगों को देखती रहती है। अगला स्टॉप आता है तो वो यंग कपल वहाँ उतर जाता है। अब बस में कुल सात लोग रह जाते हैं। अभी भी वो वृद्ध महिला बार बार मुड़कर उन तीन लोगों को ही देखती रहती है। वो लोग उनको कुछ अजीब से लग रहे होते हैं, लेकिन बाकी लोग अपने काम में व्यस्त रहते हैं। महिला कंडक्टर भी ड्राइवर के साथ हँसी मज़ाक करती रहती है। कुछ दो तीन किलोमीटर ऐसे ही आगे जाने के बाद वो वृद्ध महिला अपने आगे बैठे हुए लड़के को एक तमाचा लगा देती है। महिला ज़ोर से चिल्लाती है और कहती है, मेरा पर्स कहाँ है? उसे मुझे जल्दी वापस करो। यह सुनकर महिला कंडक्टर वृद्ध महिला से कहती है, आपका पर्स इसने नहीं चुराया, ये तो आपके आगे बैठा हुआ है। लड़के ने भी अपनी सफ़ाई में यही बात कही, लेकिन वृद्ध महिला अपनी बातों पर अड़ जाती है। वो लड़के को पुलिस के हवाले करने की बात करने लगती है। ड्राइवर और महिला कंडक्टर वृद्ध महिला को काफ़ी समझाते हैं, लेकिन वो नहीं मानती। वो ड्राइवर को अगले ही स्टॉप पर बस रोकने के लिए कहती है। बस रुकते ही वृद्ध महिला उस लड़के का कॉलर पकड़कर उसको घसीट कर नीचे उतारती है और बस वापस अपनी मंजिल की ओर निकल जाती है। अपने साथ हुई इस घटना को लेकर वो लड़का बहुत परेशान हो जाता है। उस महिला को वो कहता है, मैंने आपका पर्स नहीं चुराया और आपके गलत इल्ज़ाम की वजह से मेरी यह आखिरी बस भी छूट गई। अब मैं घर कैसे जाऊँगा? और आप मुझे कौन से पुलिस स्टेशन लेकर जा रही हैं? क्योंकि यहाँ आसपास तो कोई भी पुलिस स्टेशन है ही नहीं। तभी वृद्ध महिला एक लंबी गहरी सांस भरने के बाद लड़के से कहती है, मैंने तुम्हें पुलिस स्टेशन ले जाने के लिए बस से नहीं उतारा और ना ही तुमने मेरा पर्स चुराया है। ये इल्ज़ाम मैंने तुम्हारी जान बचाने के लिए लगाया था। ये बात सुन के वो लड़का परेशान हो जाता है और पूछता है कि आपने मेरी जान कैसे बचाई? वृद्ध महिला कहती है, याद है तुम्हें वो तीन लोग जो बस में आखिरी में चढ़े थे? मैं पूरे रास्ते उन पर नज़र रखे हुए थी। मुझे शुरू से ही वो लोग अजीब लग रहे थे। रास्ते के दौरान जब मैं उनकी ओर देख रही थी तो मैं दंग रह गई। खिड़की से आई तेज हवा के कारण उनके कपड़े उड़े और तभी मैंने देखा कि उनके पैर नहीं हैं। मुझे अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हुआ। ऐसा लगा जैसे मैं कोई सपना देख रही हूँ। मैं लगातार उन पर नज़र रखे हुए थी, तभी मेरी नज़र उस तीसरे व्यक्ति पर गई जो उन दोनों के कंधों पर था और उसका चेहरा मुझे दिखा।
ये देखकर मैं समझ चुकी थी वो कोई इंसान नहीं है। मुझे जितनी जल्दी हो सके उस बस से उतरना था और तुम्हारी भी जान बचानी थी। इसीलिए मैंने अपना पर्स चोरी होने का झूठा इल्ज़ाम तुम्हारे ऊपर लगाया, ताकि उन लोगों को कोई शक भी ना हो और हम दोनों उस बस से सही सलामत नीचे भी उतर जाएँ। ये बात सुनने के बाद लड़का एकदम चौंक उठता है। इसके बाद वो वृद्ध महिला और लड़का तुरंत वहाँ से पुलिस स्टेशन जाते हैं और पुलिस कर्मचारियों को अपने साथ घटी इस घटना के बारे में बताते हैं। हालाँकि यहाँ कोई भी उनकी बात पर यकीन नहीं करता। देर रात होने की वजह से पुलिस उन्हें वापस घर लौटने की सलाह देती है। इसके बाद वृद्ध महिला और लड़का अपने अपने घर वापस चले जाते हैं। अगले दिन 15 नवंबर की सुबह पुलिस को सूचना मिलती है कि युआन मिंग हुआन बस टर्मिनल से फ्रेग्रेंट हिल तक जाने वाली बस गायब है। बस अपने निर्धारित टर्मिनल तक नहीं पहुँची थी। उस बस की खोज के लिए पुलिस तैनात की जाती है और यह खबर बाकी पुलिस स्टेशनों तक भी पहुंचाई जाती है। इस घटना को सुनने के बाद उस पुलिस कर्मचारी को वृद्ध महिला और उस लड़के की कहानी याद आती है। बिना देरी के वृद्ध महिला और उस लड़के को पुलिस स्टेशन बुलाया गया। यहाँ उनकी बातें रिकॉर्ड करी जाती हैं और देखते ही देखते ये खबर पूरे चीन में आग की तरह फैल जाती है। पुलिस काफ़ी मशक्कत और छानबीन करती है, लेकिन उसके बाद भी बस नंबर 375 का कोई पता नहीं लगता। यहाँ तक कि पुलिस सारे सीसीटीवी कैमरे भी खंगाल देती है, लेकिन उस पर भी उस बस का कोई नामो निशान नहीं होता। ऐसे ही करते करते 15 नवंबर का दिन भी बीत जाता है। उस बस के लापता होने के दो दिन बाद, यानी 16 नवंबर को, पुलिस को सूचना मिलती है कि फ्रेग्रेंट हिल से 100 किलोमीटर दूर मियून रिजर्वायर में एक बस गिरी हुई है। पुलिस क्रेन की मदद से इस बस को बाहर निकालती है और जाँच करने के बाद पता लगता है कि यह वही बस है जो 14 नवंबर की रात को फ्रेग्रेंट हिल जा रही थी। बस के अंदर कुल पाँच लोगों की लाशें मिलती हैं। दो लाशों की पहचान ड्राइवर और एक महिला कंडक्टर के रूप में की जाती है। इस दौरान चौंका देने वाली बात यह होती है कि कंडक्टर और ड्राइवर की लाश से अलग बाकी तीन लाश बुरी तरीके से सड़ चुकी हैं। उन लाशों से बहुत बदबू आ रही होती है। इतना ही नहीं, मामले को लेकर जब डिपो से संपर्क किया जाता है तो पता चलता है कि उस बस में इतना फ्यूल ही नहीं था कि वो 100 किलोमीटर आगे तक जा सके। इसके बाद फ्यूल टैंक को खोलकर देखा जाता है तो लोगों के होश उड़ जाते हैं। फ्यूल टैंक ताजे खून से भरा था। जिस बस स्टॉप पे वृद्ध महिला और वो लड़का उतरे थे, उसके बाद के रूट में जितने भी सीसीटीवी होते हैं, उनमें से एक भी सीसीटीवी में यह बस कैद नहीं होती। इस केस से जुड़े किसी कर्मचारी की वजह से यह घटना मीडिया में लीक कर दी गई। साल उन्नीस की यह सबसे बड़ी घटना थी, जिसे ग्लोबल टाइम्स, चीन के काफ़ी बड़े नेटवर्क ने अपने चैनल पर दिखाया। बाल बाल बचे वृद्ध महिला और उस लड़के को लोग भाग्यशाली समझने लगे। इस कहानी की वजह से कई लोगों ने उस रास्ते से जाना ही बंद कर दिया और बस डिपो ने अपने ड्राइवरों को सावधान किया कि बिना किसी बस स्टॉप के गाड़ी कहीं ना रोकी जाए। इस खौफनाक घटना को घटे 27 साल हो चुके हैं। लेकिन फिर भी इस कहानी के इर्द गिर्द ऐसे रहस्य हैं जिनका जवाब शायद हमको कभी ना मिले।
पहला तो ये कि बस डिपो की रिपोर्ट के मुताबिक उस बस में इतना पेट्रोल ही नहीं था कि वो एक पूरे दिन का सफ़र तय कर सके। दूसरा, पेट्रोल की टंकी में ताज़ा खून का मिलना। तीसरा यह कि उस बस को गायब हुए सिर्फ़ दो ही दिन हुए थे, लेकिन फिर भी वो शरीर काफ़ी बुरी तरीके से सड़ चुके थे। हम ये भी मान लें कि वो गर्मियों का समय होता, फिर भी लाशों का इतनी तेज़ी से सड़ जाना कोई आम बात नहीं है। उन लाशों के पोस्टमार्टम के बाद भी यही पता चलता है कि उन लाशों के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की गई है। और आखिरी बात यह कि पुलिस ने काफ़ी कड़ी जाँच पड़ताल की और म्यून रिजर्वायर तक जाने वाले सभी सीसीटीवी कैमरों को भी खंगाल के देखा, लेकिन वो बस किसी में भी नहीं दिखी। और तो और ये कि उस रात सीसीटीवी कैमरा पर कुछ अजीब भी नहीं दिखा तो आखिर वो बस बिना किसी की नज़र में आए म्यून रिजर्वायर तक कैसे पहुँची? इन सारे सवालों का जवाब आज तक एक राज है। आपका क्या मानना है? वो तीन लोग जो बस में आखिर में चढ़े थे, क्या वो सच में भूत थे? या फिर वृद्ध महिला का एक वहम? सोचने वाली बात है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसको ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों और अपने परिवार के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप चाहते हैं ऐसी और कई कहानियाँ सुनना तो हमारे चैनल Ankahee Kahani को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you.